दोस्तों अभी थोड़े देर पहले मैं YouTube Shorts देख रहा था तभी अचानक नहास इस्तिवारी जी का ये वीडियो मेरे आखों के सामने आ गया अखिर क्या खास बात है इस वीडियो में वो बताने के लिए मैं एक आप से एक प्रशन पूछना चाहता हूँ जस्त थोड़ी देर के लिए आप सोचिएगा जो मैं प्रशन पूछने जा रहा हूँ इसका उत्तर आप सोचिएगा थोड़ी देर के लिए प्लीज रिक्वेस्ट आप से मान लीजे कि आप किसी से ना बहुत जादा प्यार करते हो इस दुनिया में सबसे ज़ादा सबसे ज़ादा आप जिस इनसान से प्यार करते हो उस इनसान से आप थोड़ी देर के लिए दूर हुए हो आप चाहे मार्केट गय हो या कहीं भी गय हो अब उसी वक्त आपको पता चले कि अब वो इनसान नहीं रहा आप और वो आप से कुछ कहना चाहता था और बाद में जब आप ये सोचोगे कि वो मुझे कुछ बोलना चाहता होगा आखिर अंतिम वक्त पर जब वो जाने वाला होगा तो मुझे याद किया होगा मुझे बुलाया होगा मुझे कुछ कहना चाहा होगा उसमे जब ये दिल से सोचोगे न, रो दोगे, रोने से कोई नहीं रोप पाएगा, अगर दिल है न तो सोच सकते हो, अब देखो इस वीडियो में ऐसा क्या था, सुनो इस सेज को जाते तुमने ये आवाद तो भी होगी, हर वक्त यही है गम, उस वक्त कहां आते हूँ, कहां तुम चले गए एक बात बताओ, ऐसी लेडी, जिन्होंने अपना सब कुछ खो दिया, वो अगर इस वक्त अपने कदमों पर, अपने पैरों पर खड़ी हुई है न, तो इसके लिए बहुत हिम्मत चाहिए, अरे सोच करके देखना, कितनी हिम्मत चाहिए इसके लिए, जब हम उस इंसान को खोते हैं, जो मेरे लिए या अपने लिए दुनिया में सबसे ज़्यादा माइने रखता है, जो इंसान आपके लिए दुनिया में सबसे ज़्यादा माइने रखता है न, जब आप उस इंसान को खो गे न, तब पता चलता है, कि आपके अंदर हिम्मत कितनी है, और ऐसे केंडिशन में जब नहास इस्तिवारी आगे बढ़ रही है जिंदिगी में अपने मुकामों को हासिल कर रही है तो कुछ लोगों की मतिव रमित हो गई है वो लोग कमेंट करते हैं उल्टे सीधे नेगेटिव कमेंट्स करते हैं गालिया देते हैं इनको अरे थोड़ा सा तो सम्मान की अधिकारी है नेगेटिव कमेंट्स की नहीं आप बस इतना इमेजिन करना कि आप सबसे ज़्यादा जिससे प्यार करते थे वो दुनिया से चला गया और अंतिम वक्त वो आपसे मिल भी नहीं पाया आपसे लेकिन मिलना चाहता था और तब जब आप याद करो खोने का गम क्या होता है अजब आप उनके याद में अपनी जिन्देगी सावार होगे लोग पांने देंगे तब आपको पता चलेगा कि लाइफ होता क्या है इसलिए बनना है तो किसी की हिम्मत बनो हिम्मत तोडने वाले तो करोड़ों खरें